मुनिर भाई यह आप देख रहे हैं निजाम उद्दिन ओलिया की दरगाह की दक्षिन दिशा में सफेज संगमरमर की तराशिवी जालिया हैं इन जालियों के पार इस खूबसूरत मगबरे में कौन हो सकता है लगता है इस मगबरे में कोई शहIZादी अराम फर्मा रही है अंदाजे से बता सकते हैं कौन शहजादी शाहिड कोई मुगल शहजादी होगी जी मुनिर भाई आपने बिवकल सही फर्माया इस मगबरे में जो की बगहर चित का मगबरा है मुगल शहजादी जहारा बेगम अराम फर्मा रही है शाजहा बाश्या की तीन बेटियां थी जहारा बेगम, रोशनारा बेगम, गोहरा बेगम जिसमें जहारा बेगम सबसे बड़ी थी क्योंकि उन्हें निजामुद्दिन ओलिया से बहुत अकीदत थी उस अकिदत की वज़े से इन्हे निजामोदिन दरिया के आहाते में ही दफनाय गया इनकी ये इच्छा थी कि जब उनका इंतिकाल हो जाए तो उनकी कबर को किसी छट से ना कबर किया जाए इसलिए बगैर छटकाई मगबरा है जो और उनकी कहा था कि मेरी कबर को सिवाए हरी घास के किसी चीज़ से ना ढखा जाए मिस नाचीज के लिए इस अधना से इनसान के लिए केवल हरी घास ही कबर को ढखने के लिए काफी है आप देख सकते हैं आज बड़े सुकून से वो अराम फर्मा रही है जहारा बेगम अपने जमाने की बहुत ही विद्वान महिला थी अर्बी और फार्सी की परकंड विद्वान थी